नमस्कार में निलम आज आपको में पालक पनीर बनाने की वेदी बताती हैं यह 500 ग्राम पालक है और 5 बड़े टमाटर है और 100 ग्राम पनीर थोड़ा सा नमक है और मिर्ची रंदी और लैसुन है दो बड़े प्याज है कटे हुए दो मिर्ची है हरी गरम मसाला आदी तेल की कटोड़ी है और काजु है पुड़े गार्निश के लिए आये मैं आपको पालक पनीर बनाने की विदी बताते हुए यह पालक को हमने पानी में डाल के रखा है और इसे साफ करके इस तरह से हमें कुकर में डालना है अब दो प्याज जो हुने काटके रखे थे वह हमें इसमें डालना है यह लैस्वन जो हुने चील के रखी थी और यह नमक एक चमज नमक है यह सब इसमें डाल के वह में इसको उबालने के लिए रखेंगे और प्रेशर में और थोड़ा सैंश्ममें डाल दिorean ज्यादा पानी डालना कि घम के वह जो अब और उबालने के बाद पानी अपने आपी इसमें निकलने लगह और प्याज और लैसन शर्टतन सब आजनी Unterавать के अवा थे लो मिलैंट फिरिंस में मिक्सर के लिए 2 CTO में लगाना है वो पालक पूरे अच्छे से ये गल जाएगा आईए हम देखते हैं कि हमारा पालक पूरी तरह से उबल चुका है इसे हम मिक्सर में पीस लेंगे आईएगा वालक पूरा उबल चुका है पीषेंगे और बारिक पीष लेंगे और यह टमाटर भी हमने काट के रखे हैं साथ में मिर्सी हम इसमें डाल रहे हैं इनको अलग-अलग पीष लेते हैं कि आई यह हम से पीषते हैं कि आई अब हम देखते हैं अब हमारा पाला यह देखिए अच्छे से विस्टुका है कि यह इस तरह से और हम गेस गरम करेंगे गेस को चालू करेंगे इसमें अब तेल डालेंगे एक चमच तेल को गरम करने के लिए थोड़ा है कि इसमें पालक डालेंगे सबसे पहले तेल में थोड़ी सी हल्टी डालेंगे अब हम तेल को पाली में थोड़ी सी बलती डालेंगे पालक डालने के बाद अब हम टमाटर को भी इस तरह से बारिक पीश लेंगे अब हम टमाटर को भी पीश रहे हैं बारिक पीश ना है हमें कि यह टमाटर को यह तरह से आफ रसके डाल जाई है कि देखिए इस तरह से अच्छे से पख रहा है इसे हम पांच एक मिनट तक पखने देंगे इसे अब भांचे रखेंगे हैं कि इसमेंने नमक हो गer है तो हमारा मिला हुआ है और आप चाहिए तो पेज के आप आई साथ विए प्रश्च में नमक दाल सकते हैं इसे पास मिनट के लिए रहांके रख देते हैं इस तरह के लिए हम ताहंके रखें अब हम इसे देखेंगे पालक को हमारा पालक गालक जो कि दम किता हम अच्छे से बढ़ गया हो विक्स हो गए है अभी को आपर आपर अच्छी से प्राइब हो गया है अब हम इसे उतारें लिए रहा हम पनी पुट्वा का प्राइब हो गएंगे अच्छी पूरा खालक अच्छी से पट जब रहे हैं अब इसके पूरा सा तेल डालेंगे गरम करने के लिए इसमे थोड़ा सा गरम मसाला थोड़ा सा गरम मसाला कॉर को पॉरकी नहीं कर दोड़ार क्वड़ा में रहें पॉर्ड़ा रहां पॉर्डाओ से वीचे रहें यहां पॉर्ड़ा से जिया लाएंग, तो बाता है कि जाला प्राइमें चालने है, कर अपयरिया है चला बिलाओें टपर बिलाओ कर भी उखिटें कर देके जाएक देड़ के दिवान लाहते हाँ खिशने वह जरूम कि इस तरह से उपर से दाव दोगें आए देखे यह हमारा पालक पनीर कि इसके साथ खुलाओ के साथ खा सकते हैं प्लेन चावल के साथ परांठे के साथ पुड़ी के साथ जिसके साथ भी खाईए काफी स्वाजिस्ट और अच्छा रहता है देखें आप जरूब ट्राय कीजिए ट्रीस करिए कि